डिलीट कॉल रिकॉर्डिंग को कैसे वापस लाए, आज मैं आपको इस वीडियो में सबसे आसान तरीका बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप अपनी डिलीट हुई कॉल रिकॉर्डिंग को अपने मोबाइल फ़ोन में वापस ला सकते हैं, वो भी ओनली पाँच मिनट के अंदर। दोस्तों, अगर आपकी कॉल रिकॉर्डिंग गलती से आपसे डिलीट हो गई है या फिर आपकी कॉल रिकॉर्डिंग किसी और ने डिलीट कर दी है और ऐसे में आप चाहते हैं उस कॉल रिकॉर्डिंग को वापस लाना, तो इस वीडियो में मैं आपको ऐसे दो तरीके बताने वाला हूं जिनकी मदद से आप अपनी कॉल रिकॉर्डिंग को अपने मोबाइल फ़ोन में वापस ला सकते हैं, वो भी पाँच मिनट के अंदर। तो अब चलिए चलते हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर। अब मैं आपको डिटेल से कॉल रिकॉर्डिंग रिकवर करने के बारे में जानकारी देने वाला हूं। तो दोस्तों, मेरे पास जो मोबाइल फ़ोन है वो है एस ट्वेंटी टू अल्ट्रा। तो मैं इसी मोबाइल में आपको कॉल रिकॉर्डिंग रिकवर कर कर दिखाने वाला हूं, यानी कॉल रिकॉर्डिंग को वापस लाकर दिखाने वाला हूं। तो अगर आप स्क्रीन पर देखेंगे, सबसे पहले हमें अपने मोबाइल फ़ोन में एक ऐप इंस्टॉल करना होता है जिसका नाम है ऑडियो रिकवरी। इस ऐप को आप अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हैं। इस ऐप का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। आप वहां पर क्लिक करके भी इस ऐप को अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हैं, या फिर डायरेक्ट आप प्ले स्टोर पर आकर यहां पर सर्च करेंगे ऑडियो रिकवरी, तो ये ऐप आपके सामने आ जाएगा। और बात करें इस ऐप के डाउनलोड की, तो 10 लाख प्लस इस ऐप के डाउनलोड हैं। तो आप इस ऐप को अपने मोबाइल फ़ोन में यहाँ से इंस्टॉल कर लेंगे। ऐप इंस्टॉल करने के बाद आपको अब इस ऐप को ओपन करना है। ऐप ओपन करने के बाद आपको ये वीडियो यहाँ पर बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी है। अब आपको ये वीडियो यहाँ पर बहुत ध्यान से देखनी है, क्योंकि यहाँ से ही आप अपनी कॉल रिकॉर्डिंग को वापस ला सकते हैं। जब आप अपने मोबाइल फ़ोन में ऐप को ओपन करते हैं तो आपसे परमिशन मांगेगा, तो परमिशन आपको इसकी अलाउ कर देंगे। तो ऊपर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे कॉल रिकॉर्डिंग को वापस लाने के। तो हमें यहाँ पर फर्स्ट वाले को सिलेक्ट करना है और स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर वेट करना होता है 10 से 15 मिनट का, क्योंकि यहाँ पर जितनी भी आपकी कॉल रिकॉर्डिंग होती है वो सब आपके यहाँ पर रिकवर होके आपके मोबाइल के अंदर सेव होती है। तो यहाँ पर आपको टाइम लगता है। अगर आपकी कॉल रिकॉर्डिंग कम है तो आपकी एक से दो मिनट लगेगी, अगर आपकी कॉल रिकॉर्डिंग ज़्यादा है तो आपको ज़्यादा टाइम यहाँ पर लगता है। तो जैसे ही यहाँ पर ये हंड्रेड तक आ जाएगी तो हमारी जो कॉल रिकॉर्डिंग होगी यहाँ पर वो वापस आ जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों फिनिश का ऑप्शन आ चुका है और यहाँ पर जो हमारी कॉल रिकॉर्डिंग थी वो वापस हो गई है और वो कॉल रिकॉर्डिंग हमारे मोबाइल के अंदर सेव हो गई है। तो अब हम यहाँ पर फिनिश पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमारे सामने करीबन पाँच सेकंड का एड आता है, तो इस एड को हमें क्लोज कर देना है। एड क्लोज करने के बाद यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आ जाता है वी रिकॉर्ड ऑडियो. तो चाहे तो आप यहाँ पर क्लिक करके अपनी जो कॉल रिकॉर्डिंग है उन्हें आप यहाँ से देख सकते हैं, या फिर आप आएंगे माई फाइल पे। आपके मोबाइल फ़ोन में माई फाइल नाम से एक ऐप जरूर होगा, या फिर आपके मोबाइल में फाइल मैनेजर नाम से ऐप होगा, तो आप उसे यहाँ पर ओपन कर लेंगे। तो हमारे मोबाइल फ़ोन में माई फाइल नेम से ऐप है, तो हम इसे ओपन कर लेंगे।
ऐप ओपन करने के बाद आपके सामने ऑप्शन आता है इंटरनल स्टोरेज का, तो आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर आप सर्च पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप टाइप करेंगे ऑडियो। ऑडियो टाइप करने के बाद नीचे आपके सामने फोल्डर आता है ऑल रिकॉर्ड ऑडियो का, तो आप इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपकी जितनी भी कॉल रिकॉर्डिंग होगी वो यहाँ पर आकर सेव हो जाती है। तो अब मैं आपको ये कॉल रिकॉर्डिंग यहाँ पर प्ले कर कर भी दिखा देता हूँ। तो अगर आप स्क्रीन पर देखेंगे यहाँ पर हमने ये कॉल रिकॉर्डिंग प्ले कर दी है और मैं इसकी आवाज़ यहाँ पर कम कर देता हूँ। तो अगर आप स्क्रीन पर देखेंगे ये कॉल रिकॉर्डिंग हमारे यहाँ पर प्ले भी हो गई है। हम इसे यहाँ से आगे भी कर सकते हैं और अगर हम चाहें तो इस कॉल रिकॉर्डिंग को यहाँ से कॉपी करने के बाद अपने किसी अदर फोल्डर में भी सेव कर सकते हैं, या फिर ये कॉल रिकॉर्डिंग हम यहाँ से कॉपी करने के बाद अपने मेमोरी कार्ड में भी सेव कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको दोस्तों बताया, बस इस तरह से आप किसी भी इस मोबाइल फ़ोन के अंदर कॉल रिकॉर्डिंग को वापस ला सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं दूसरे ऑप्शन की, जिसकी मदद से हम अपनी कॉल रिकॉर्डिंग को या फिर फोटो वीडियोस को भी वापस ला सकते हैं। उसके लिए दोस्तों आपको अपने मोबाइल फ़ोन में पहले फाइल मैनेजर ऐप को ओपन करना होता है, या फिर आप अपने माई फाइल ऐप को भी ओपन कर सकते हैं। ऐप ओपन करने के बाद सिंपली आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है रिसाइकल बिन का, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। जो भी आपकी कॉल रिकॉर्डिंग होती है या फिर जो भी आपके वीडियोस, फोटोज़ या फिर कुछ अदर भी आप डिलीट करते हैं तो वो भी आपके यहाँ पर आकर सेव हो जाते हैं। अगर आप उन्हें वापस लाना चाहते हैं तो सिंपली आपको इस तरह से होल्ड कर रखना है और आगे आपके सामने ऑप्शन आता है रिस्टोर का, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और ये फोल्डर या फिर ये कॉल रिकॉर्डिंग आपकी उसी जगह जाकर सेव होती है जहाँ से ये आपकी डिलीट हुई है। अगर रिसाइकल बिन का ऑप्शन आपके सामने यहाँ पर नहीं आता है तो आप थ्री डॉट पे क्लिक कर कर चेक कर लेंगे या फिर सेटिंग में जाकर भी आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पर भी आपके सामने रिसाइकल बिन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों ये थे दो तरीके जिनकी मदद से आप अपनी डिलीट कॉल रिकॉर्डिंग को वापस ला सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर। और जो तरीका मैंने आपको बताया है कॉल रिकॉर्डिंग वापस लाने का, इस तरीके से आप किसी भी मोबाइल फ़ोन के अंदर कॉल रिकॉर्डिंग को वापस ला सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर। बस आपको एक बात का ध्यान रखना है, आप जिस मोबाइल फ़ोन में कॉल रिकॉर्डिंग वापस ला रहे हैं वो कॉल रिकॉर्डिंग डिलीट हुई होनी चाहिए। अगर वो मोबाइल फ़ोन फॉर्मेट हुआ है तो आपकी कॉल रिकॉर्डिंग वापस नहीं आती है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे comment कर कर ज़रूर बताएं, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई और आपकी कॉल रिकॉर्डिंग वापस आ गई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही इस बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।